नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Amit Maheshwari business development की इस सीरीज़ में आपका स्वागत करता हूं। पिछली वीडियो में हमने बात की थी किस तरह से अपने बिजनेस में Manufacturing एंड Sales को फोकस किया जाए, और आज जिस विषय पर हम बात करने वाले हैं वो आपके बिजनेस के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, वो है मार्केटिंग। किसी भी बिजनेस को एक्सपोनेंशियल ग्रोथ तक ले जाने के लिए सही मार्केटिंग स्ट्रेटेजी होना बहुत ज़रूरी है। तो मार्केटिंग स्ट्रेटेजी को हम दो तरह से प्लान कर सकते हैं, एक ऑनलाइन और एक offline. तो सबसे पहले हम बात करते हैं online marketing के बारे में। अब कोई भी प्रोडक्ट जो आप बनाते हैं, जिसकी Manufacturing आप करते हैं, चाहे आपकी ओन Manufacturing हो चाहे कॉन्ट्रैक्चुअल Manufacturing हो, Sales करने के लिए मार्केटिंग करना बहुत ज़रूरी है। चाहे आपका प्रोडक्ट बी टू सी हो, मतलब बिजनेस विद कंज्यूमर हो, या बी टू बी हो, बिजनेस विद बिजनेस हो, या बी टू जी हो, बिजनेस विद गवर्नमेंट हो, आपको मार्केटिंग करना बहुत ज़रूरी है। और मार्केटिंग के लिए आज बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं, बहुत सारे ऐसे पोर्टल्स हैं जो आपको बहुत अधिक लीड जनरेट करके देती हैं और आपकी मार्केटिंग को स्ट्रांग बनाने में और आपके ब्रांड को बिल्ड करने में आपको बहुत अधिक मदद करती हैं। जैसे कुछ एक बी टू बी साइट्स के बारे में मैं आपको बताता हूं। आप अपने प्रोडक्ट या कंपनी का seller account in B to B sites पर ज़रूर लिस्ट करें, क्योंकि यहां से मिलने वाली हैं आपको अपार लीड्स। तो सबसे पहली बात, India Mart, Trade India, Alibaba, Exporters India, ये वो पोर्टल्स हैं जहां पर सबसे ज़्यादा B to B lead generate होती हैं। और यही बात बी टू सी साइट्स के बारे में बात करूं तो बहुत सारी ऐसी क्लासिफाइड वेबसाइट्स हैं, येलो पेज वेबसाइट्स हैं, जैसे जस्ट डायल है, सुलेखा है, और बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जहां पर आप अपने प्रोडक्ट को फ्री ऑफ कॉस्ट या नॉमिनल फ़ी देकर भी रजिस्टर कर सकते हैं और बहुत अधिक लीड जनरेट कर सकते हैं। The next that is social media promotion या ऑनलाइन प्रमोशन, जिसको हम DIGITAL MARKETING भी कहते हैं। DIGITAL MARKETING के लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, लेकिन आज मैं फिर भी आपको बताता हूं, आप बहुत सारी लीड जनरेट करने के लिए, अपने प्रोडक्ट को मार्केट करने के लिए आप फेसबुक पर अपना पेज बना सकते हैं। जैसे फेसबुक है, लिंक्डइन है, ट्विटर है, इंस्टाग्राम है। इसके अलावा एस ई ओ, आप अपनी वेबसाइट को प्रमोट करने के लिए, अपनी वेबसाइट को सर्च इंजन पर तेज़ी से लाने के लिए एस ई ओ का सहारा भी ले सकते हैं, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। आज बहुत सारी एजेंसीज नॉमिनल चार्जेस में आपके लिए काम करने के लिए तैयार हैं। इसके अलावा आप अच्छे ब्लॉगर्स के साथ, यूट्यूबर्स के साथ, कंटेंट राइटर्स के साथ टाई अप करके भी अपने ब्रांड का एंडोर्समेंट कर सकते हैं और अपनी मार्केटिंग को स्ट्रांग बना सकते हैं, ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा कंज्यूमर तक पहुंच सकें और उसके दिल में अपने प्रोडक्ट के लिए एक जगह बना सकें। अपने प्रोडक्ट या ब्रांड की मार्केटिंग करने के लिए बहुत सारे ट्रेडिशनल मेथड आज भी कारगर हैं। बहुत लंबे समय से इन मेथड्स का इस्तेमाल बिजनेस में किया जा रहा है, जैसे बिजनेस टूर। आप जोनल लेवल पर, स्टेट लेवल पर, कंट्री लेवल पर या इंटरनेशनल लेवल पर बिजनेस टूर करके भी अपने प्रोडक्ट की मार्केटिंग कर सकते हैं। इसके लिए ज़रूरत है सही तरीके से मार्केटिंग को प्लान करने की कि आप किस तरह के लोगों से मिलेंगे, कैसे उनको अपना प्रोडक्ट का डेमोन्स्ट्रेशन देंगे। मार्केटिंग का जो अगला मेथड है वो है print media and electronic media. आप प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के माध्यम से भी अपने बिजनेस को एडवर्टाइज कर सकते हैं और अपने प्रोडक्ट को मार्केट कर सकते हैं, जैसे leaflet, brochure, newspaper advertisement, magazine advertisement, booklet advertisement and the next that is electronic media, जैसे टीवी, एफएम, रेडियो। यहाँ पर आप अपने प्रोडक्ट के एडवर्टाइजमेंट भी कर सकते हैं या इन पर आने वाले प्रोग्राम्स या न्यूज़ को स्पॉन्सर करके भी अपने प्रोडक्ट को सही तरीके से मार्केट में प्लेस कर सकते हैं। फ्रेंड्स, DIGITAL MARKETING से संबंधित हमने एक स्पेशल वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर दिया हुआ है, आप उसको ज़रूर देखें। वो आपको हेल्प करेगी कि किस तरह से marketing and advertisement digital platform के ज़रिए की जा सकती है। फ्रेंड्स, आप खुद भी DIGITAL MARKETING सीखकर अपने बिजनेस का सही तरीके से एडवर्टीजमेंट एंड मार्केटिंग कर सकते हैं। हमारे DIGITAL MARKETING के ऑनलाइन एंड offline दोनों बैचेस चलते हैं। इसकी जानकारी आप हमारे ऑफिस में कॉल कर कर भी ले सकते हैं। आपके मन में DIGITAL MARKETING से संबंधित कोई भी प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। आप किस तरह का बिजनेस करते हैं या भविष्य में करने का प्लान बना रहे हैं, उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। अगली वीडियो में हम बात करेंगे एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में कि किस तरह से अपने बिजनेस का मैनेजमेंट किया जाए, एडमिनिस्ट्रेशन किया जाए, ताकि आप एक एक्सपोनेंशियल ग्रोथ हासिल कर सकें। फ्रेंड्स, मेरे जीवन का उद्देश्य है कि भारत के हर घर से एक सफल बिजनेसमैन तैयार हो सके, इसीलिए मैं आपके लिए लेकर आया हूं बिजनेस डेवलपमेंट की ये सीरीज़। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन जल्दी से आपको मिल सके। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।